बिहार में बीपीएससी के माध्यम से टीआरई वन और टीआरई टू में सेलेक्टेड ऐसी महिला कैंडिडेट जो कि बिहार के बाहर के हैं और साथ ही साथ जिनका सीटेट में 90 से कम मार्क्स है और अगर वो चयनित हो चुकी हैं तो उन पर कई जिलों में गाज गिर चुकी है और अब वेरिफिकेशन के दौरान उन पर फिर से गाज गिरने की संभावना है। साथ ही साथ ऐसे दिव्यांगजन जो कि अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं और बिहार में दिव्यांगता का लाभ लेते हुए उनका सिलेक्शन हुआ है, उनके ऊपर भी तलवार लटक रही है। साथ ही साथ आवासीय प्रमाण पत्र को लेकर भी वेरिफिकेशन के आदेश दे दिए गए हैं। शिक्षा विभाग सभी जिलों को इस प्रकार के आदेश दिया है कि आप जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट बिहार से इशू किया गया है और अन्य राज्य के कैंडिडेट हैं उनका फिर से एक बार क्रॉस वेरीफाई करिए। इन सबके बाद से कहीं ना कहीं अदर स्टेट के कैंडिडेट जो हैं उनके ऊपर तलवार लटकने लगी है। क्या कुछ संभावनाएं हो सकती हैं, इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे। साथ ही साथ माननीय पटना हाईकोर्ट के द्वारा जो अदर स्टेट की महिला कैंडिडेट जो कि 90 से कम नंबर पर चयनित हुए थे उनके संबंध में जो आदेश आया था उस पर भी डिटेल में चर्चा होगी। साथ ही साथ इसके अलावा एक रिस्पेक्टेड सर हैं जो कि बिहार में निवासिता और यूपी से डीएलएड मामले को लेकर के इनके कुछ डाउट हैं, क्योंकि पहले भी छठे चरण में इस प्रकार के आदेश हो चुके हैं। तो इन सबको लेकर के जो भी आपके मन में शंका होगी वो इस वीडियो में दूर करने की कोशिश करूंगा, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बिहार का शिक्षा विभाग इस समय BPSC TRE 1 और टीआरई 2 में सेलेक्टेड कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट्स की गहनता से जांच कर रहा है और लगातार जिलों से इस प्रकार के आंकड़े सामने आ रहे हैं और फर्जी कैंडिडेट पकड़े जा रहे हैं। मुजफ्फरपुर से ये खबर 25 जून 2024 को प्रकाशित हुई है। जिले में नियुक्त 77 शिक्षकों के सर्टिफिकेट पर संदेह है। ये टीआरई 1 का मामला है। यहाँ पर यह कदम तो बहुत अच्छा है शिक्षा विभाग का, लेकिन टीआरई 1 में जब इनकी ज्वाइनिंग दी जा रही थी तो क्या फर्स्ट वेरिफिकेशन प्रोसेस के तहत इन सभी चीज़ों को इग्नोर कर दिया गया? क्या सिर्फ रिकॉर्ड बनाने के लिए कि हम इतने कम समय में लोगों को रोजगार दे रहे हैं, वो सारी मूलभूत चीज़ें जो कि क्रॉस वेरीफाई की जानी चाहिए थी वो नहीं की गई? ये भी कहीं ना कहीं बड़ा सवाल उठाता है। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं बिहार के बाहर की महिला कैंडिडेट जिनको हाल ही में माननीय पटना हाईकोर्ट ने भी राहत नहीं दिया है, जो 90 नंबर से कम है और वो बिहार के टीआरई 1 या फिर टीआरई 2 में सेलेक्टेड हैं और लगातार जिलों से इनको बाहर करने के आदेश हुए जा रहे हैं। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि पूरा मैटर है क्या। मैटर यह है कि बिहार में जब नोटिफिकेशन जारी होता है तो इसमें अन्य राज्य की महिला कैंडिडेट के लिए सीटेट के संदर्भ में कोई भी थ्रेशोल्ड वैल्यू मेंशन नहीं की जाती है। मामला ये था कि जब बिहार में टीआरई 1 के लिए बीपीएससी के माध्यम से नोटिफिकेशन जारी होता है उस समय अदर स्टेट के कैंडिडेट को यहां पर अलाउ नहीं किया गया था। उसके बाद से संविधान के कुछ प्रावधानों का आधार बनाते हुए बिहार में जो विशेष सचिव हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा कि हम अदर स्टेट के कैंडिडेट को नहीं रोक सकते, क्योंकि कुछ एक राज्य ही ऐसे हैं जहां पर स्पेशल दर्जा प्राप्त होता है और वो भी संसद से कानून पास करके होता है, जहां पर वहां के ही केवल मूल निवास के कैंडिडेट को नियुक्ति में शामिल होने का अधिकार हो सकता है। लेकिन ये विशेष दर्जा वाले प्राप्त केवल उन राज्यों पर ही लागू होगा। बाकी राज्यों में भारतीय संविधान के आर्टिकल के अनुसार किसी भी निवासिता के आधार पर, जन्म के आधार पर, लिंग के आधार पर उस कैंडिडेट को किसी अदर स्टेट के नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होने से नहीं रोका जा सकता और इसको आधार बनाते हुए अदर स्टेट के कैंडिडेट को भी यहाँ पर अलाउ कर दिया जाता है। जब मूल जब मूल यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट के लिए सीटेट के मार्क्स के बारे में कोई जिक्र नहीं था। जब अदर स्टेट के सभी कैंडिडेट को अलाउ किया जाता है उसके बाद भी ये चीज़ें क्लेरिफाई नहीं की जाती है और ये केवल टी आर ई वन तक सीमित नहीं था, टी आर ई टू में भी ये सारी चीज़ें हुई और टी आर ई थ्री में भी इस प्रकार की चीज़ें हुई हैं कि अभी तक इस बातों को लेकर के क्लियर आउट नहीं किया गया है। यहाँ पर बिहार का केस अन्य राज्यों के केस से अलग है। आपको पहले प्रथम दृष्टिया में आपको देखने में को मिलेगा और लगेगा भी कि इसमें अंतर क्या है। अदर स्टेट के कैंडिडेट के लिए तो नब्बे मार्क्स होता है, लेकिन अदर स्टेट के कैंडिडेट अगर उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो यहाँ पर चीज़ें बिल्कुल क्लियर आउट हैं कि अदर स्टेट की फीमेल हो या फिर मेल हो, अगर अदर स्टेट की कैंडिडेट है यहाँ पर आवेदन करती है तो नो डाउट उसके लिए नब्बे नंबर ही अनिवार्य है सीटेट के लिए या फिर अन्य राज्यों में जो वैकेंसीज होती है। लेकिन बिहार का मामला अलग इसलिए है क्योंकि वहां पर जो फीमेल कैंडिडेट हैं जो अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करती हैं उनके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स सीटेट में नब्बे नंबर नहीं है बल्कि उससे कम है। अब जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए अगर आप देखेंगे तो उनको फाइट कराया गया उन सीटों पर जो कि बिहार के अनरिजर्व कैटेगरी की महिला की सीटें थीं। यानी यहां तक क्लियर हो गया, यानी कि अदर स्टेट की महिला जो है वो बिहार में अनरिजर्व की महिला सीटों पर फाइट कर रही है। अब ये कैसे हो सकता है कि अदर स्टेट की महिला कैंडिडेट उस सीट पर फाइट कर रही है जिस सीट पर बिहार की भी अनरिजर्व की कैटेगरी की महिला फाइट कर रही है। अब अगर ऐसा नहीं होता है, कहने का मतलब कि अगर अदर स्टेट की महिला कैंडिडेट को जो नब्बे नंबर से कम वाला मैटर है उस पर अगर राहत नहीं दिया जाता है तो पहले तो वहीं पर उनको स्क्रीन आउट करते हुए उनको बाहर करना होगा कि आप उन महिलाओं को, अदर स्टेट की महिलाओं को उन सीटों पर कैसे फाइट करा सकते हैं जहां पर बिहार की महिला अनरिजर्व कैटेगरी की फाइट करी है, जहां पर सीटेट के मार्क्स नब्बे से कम है। तो कहीं ना कहीं विरोधाभास है और ये शिक्षा विभाग और बीपीएससी की बहुत बड़ी गलती है कि चीज़ों को आप सॉर्ट आउट नहीं कर रहे हैं। अदर स्टेट में अगर आप देखेंगे तो अदर स्टेट में इस प्रकार के महिलाओं के लिए फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन नहीं है। अब फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन नहीं है तो वहां बिल्कुल क्लियर आउट होता है कि अदर स्टेट की महिला हो या फिर पुरुष हो वो अनरिजर्व की सीट पर फाइट करेगा। लेकिन बिहार का केस अलग था। बिहार में चूंकि फिफ्टी परसेंट सीटें रिजर्व है इसलिए जो टोटल अनरिजर्व की सीटें हैं उसमें से फिफ्टी परसेंट सीटें निकाल दी गई महिला के लिए। अब चूंकि उन फिफ्टी परसेंट सीटों पर ही अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट को फाइट कराया गया और उनका चयन किया गया। अब जब एक ही सीट पर आप बिहार की महिला के लिए अलग सीटेड के मार्क्स रख रहे हैं और अदर स्टेट की महिला के लिए अदर्स मार्क रख रहे हैं, तो ये कैसे पॉसिबल है कि आप दोनों को एक सीट पर फाइट करा रहे हैं। इस कंडीशन में आपको अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट को भी जो अनरिजर्व कैटेगरी का बिना आरक्षण वाला मामला है, यानी जो आरक्षण का लाभ नहीं दिया जा रहा है, यानी जो आप कह लीजिए कि फीमेल के अलावा जो सीटें बच रही हैं अनरिजर्व की, उसमें उनको फाइट कराना होगा। अगर आप अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट को महिला वाले सीट पर फाइट करा रहे हैं अनरिजर्व वाले, तो नो डाउट बिहार की जो अनरिजर्व की महिला है उसी सीट पर फाइट कर रही हैं और उनके लिए सीटेट का मार्क्स कम है। यहाँ पर अब माननीय पटना हाईकोर्ट ने जो फैसला दिया है, यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं। या तो जो कैंडिडेट हैं अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट, उनके द्वारा माननीय कोर्ट में पक्ष को सही से नहीं रखा गया और उनके पास अभी भी रास्ते खुले हैं कि वो माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अदर स्टेट के कैंडिडेट के लिए 90 नंबर ही मार्क्स होता है, चाहे वो मेल हो या फिर फीमेल हो। लेकिन बिहार में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर फीमेल के लिए अनरिजर्व कैटेगरी में भी 90 नंबर नहीं है, उससे कम है। तो जब आप बाहर की महिलाओं को उसी सीट पर फाइट करा रहे हैं तो ये कैसे संभव है कि एक कैंडिडेट के नंबर कम हो, एक कैंडिडेट के नंबर ज़्यादा हो? यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि महिलाओं को बिहार के उन अनरिजर्व सीटों पर फाइट कराया गया। अब उन अनरिजर्व सीटों के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन थी वो अलग थी। अब आपने कहा कि चूंकि ये बाहर की महिलाएं हैं उस लिए, इसलिए इनको 90 नंबर चाहिए। अब यहाँ पर बाहर की महिला हो या फिर बिहार के राज्य की महिला हो, रिजर्वेशन जो लागू होता है वो हमारे भारतीय संविधान में आपके लिंग के आधार पर रिजर्वेशन नहीं दिया गया है। रिजर्वेशन का प्रावधान जो है वो आपके जाति के आधार पर है हमारे भारतीय संविधान में। अब चूंकि वो जाति के आधार पर है इसलिए वहां पर जो भारतीय संविधान कहता है वो बातें लागू होंगी, लेकिन बिहार ने जो रिजर्वेशन दिया वो अपने शक्तियों का प्रयोग करते हुए लिंग के आधार पर 50% रिजर्वेशन दिया हुआ है। अब यहां पर जब 50% रिजर्वेशन बिहार के महिलाओं को दिया गया है और बिहार का जो अपना नियमावली है उसमें ये मेंशन जरूर किया गया है कि अन्य राज्य की महिला कैंडिडेट को 50% रिजर्वेशन का, का लाभ नहीं दिया जाएगा। तो सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि फिर 50% सीटें जिस पर अदर स्टेट की महिला कैंडिडेट को फाइट कराया गया वो कैसे हो गया? या तो अदर स्टेट की महिला कैंडिडेट को आप उस 50% सीटों पर फाइट ही ना कराइए, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में रखना ही चाहते हैं तो फिर उन अदर स्टेट की महिला कैंडिडेट को उस 50% वाले कैटेगरी में कैसे रखा गया? तो यहाँ पर अगर इस प्रकार की चीज़ें हो रही हैं तो ये कंट्राडिक्टरी हैं, एक दूसरे में विरोधाभास हैं। यानी कि शिक्षा विभाग ये भी कह रहा है कि हम अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट को महिला के अनरिजर्व सीट पर फाइट कराएंगे, लेकिन उनको आरक्षण का लाभ नहीं देंगे, और वो भी आरक्षण जो कि लिंग के आधार पर है, भारतीय संविधान के अंतर्गत वो आरक्षण का लाभ आपको जाति के आधार पर दिया गया है, ना कि लिंग के आधार पर। तो ये सारी चीज़ें अभी क्लियर आउट होना बाकी है और इसके लिए दोनों तरफ से रास्ते खुले हैं। अगर बिहार के आप कैंडिडेट हैं तो इस मैटर को कोर्ट में भी चैलेंज कर सकते हैं कि जब इनको 90 नंबर के ऊपर मिनिमम एलिजिबल माना जाता है, माना जा रहा है, उस कंडीशन में इनको उन 50 प्रतिशत महिला की सीटों पर कैसे रखा जा रहा है, चाहे किसी भी कैटेगरी से वो क्यों ना बिलोंग कर रही हो। और अगर आप अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है तो आप इस मैटर को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं कि चूंकि वहां पर जो अनरिजर्व की सीटें हैं उन पर हमें फाइट करने का मौका दिया गया और वहां की अनरिजर्व कैटेगरी की महिला के लिए ही नंबर 90 से कम है, तो फिर हम जब उस सीट पर फाइट कर रहे हैं तो आर्टिकल 14 के अंतर्गत एक ही सीट पर फाइट करने वाले के लिए अलग अलग मिनिमम एलिजिबिलिटी कैसे हो सकती है। चलिए अब आते हैं अगले खबर पर। यहाँ पर देख सकते हैं विभिन्न शिक्षक संगठनों ने आरोप लगाया कि अलग अलग राज्यों के कई अभ्यर्थी ने गलत आवासीय प्रमाण पत्र बना करके आरक्षण का लाभ लिया है। देखिए यहाँ पर अदर स्टेट के जो भी कैंडिडेट होंगे, जैसे यूपी से किसी ने डीएलएड किया और बिहार से जाकर के उन्होंने निवास प्रमाण पत्र बनवा लिया। अब छठे चरण में आप लोगों ने देखा होगा कि एक लेटर इस प्रकार से जारी हुआ था जिसमें ऐसे कैंडिडेट जो कि यूपी से डीएलएड थे और बिहार में आरक्षण की मांग कर रहे थे, उनको, उनका जो नियुक्ति था वो रद्द कर दिया गया था, मतलब कि उनको काउंसलिंग में शामिल होने का मौका तक नहीं दिया गया था। अब यहां पर इस मैटर को समझिए। देखिए दो प्रकार के निवास प्रमाण पत्र बनते हैं। पहला बनता है आपका मूल निवास प्रमाण पत्र और दूसरा बनता है आपका सामान्य निवास प्रमाण पत्र। उत्तर प्रदेश में जो अगर आप डीएलएड में प्रवेश लेने जाते हैं और यहाँ पर अगर आप निवास प्रमाण पत्र बनवाएंगे तो यहाँ पर आपको सामान्य निवास प्रमाण पत्र इशू किया जाता है, जो कि मिनिमम जो इसकी एलिजिबिलिटी है इस प्रमाण पत्र के लिए वो कम से कम पाँच वर्ष आप यूपी में निवास करते रहें, उस कंडीशन में आपका ये प्रमाण पत्र बन जाएगा। अब यहाँ पर सवाल ये है कि मान लीजिए कोई एक बिहार का कैंडिडेट है जिनके सभी पुश्त सालों से, वर्षों से वो बिहार में निवास कर रहे हैं, यानी उनका मूल निवास जो है, उनका जन्म, उन सब कुछ बिहार में हुआ। अब यहाँ पर पढ़ाई के लिए वो यूपी में आ गए और यूपी में उनको पढ़ाई करते करते पाँच साल हो गया और इस दौरान चूंकि वो एलिजिबल हो चुके हैं सामान्य निवास प्रमाण पत्र के लिए और उन्होंने सामान्य निवास प्रमाण पत्र बनवाया और इसके आधार पर वो यूपी में डीएलएड में प्रवेश ले लिए। अब चूंकि उनका मूल निवास तो बिहार का है, अब जब वो बिहार में आवेदन करने जाते हैं या फिर शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने जाते हैं तो वहाँ पर जो अगर वो आ, किसी ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे कि जिसको आरक्षण का लाभ दिया जाता है, तो वहाँ पर उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है। इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या है, इसको ध्यान से समझिएगा। अगर आप यूपी में डोमिसाइल के लिए आवेदन करते हैं, ध्यान से सुनिए, यूपी में डोमिसाइल के लिए आवेदन करते हैं तो निश्चित तौर पर आपका ये सामान्य निवास प्रमाण पत्र यानी पाँच साल के लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी वाला जारी किया जाता है। अब यहाँ पर दो कंडीशन उत्पन्न हो सकते हैं। चूंकि यूपी में डीएलएड करने के लिए डोमिसाइल अनिवार्य है, तो पहला कंडीशन ये हो सकता है कि आप बिहार के निवासी हैं और कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ओबीसी एससी एसटी से बिलोंग करते हैं, लेकिन यूपी में चूंकि आप अनरिजर्व कैटेगरी में, कैटेगरी में काउंट होंगे तो यहाँ पर आपने निवास प्रमाण पत्र बनवाया जो कि आपके यहाँ पर मिनिमम पाँच साल निवास का प्रमाण पत्र है, ठीक है, वो आपका जरूरी है डीएलएड में प्रवेश लेने के लिए, और आप आरक्षण का लाभ नहीं ले रहे हैं, आप अनरिजर्व कैटेगरी में आवेदन किए हुए हैं। उस कंडीशन में अगर आपने यूपी से डीएलएड किया, मतलब यूपी से डीएलएड आपने अनरिजर्व कैटेगरी में किया है और बिहार के आप मूल निवासी हैं और वहाँ पर जाकर के, ध्यान से सुनिए, वहाँ पर जाकर के आपने कैटेगरी का लाभ लिया और रिजर्वेशन के लिए आ, के अंतर्गत आपने अप्लाई किया और अगर आपका चयन हो चुका है और बाद में जाकर के निरस्त हुआ है तो निश्चित तौर पर आपके साथ गलत हुआ है और आप माननीय कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं, कोर्ट आपके फेवर में फैसला देगी। लेकिन अगर आप बिहार के निवासी हैं, मूल निवासी, और उत्तर प्रदेश से आपने पहले मूल निवास जो पाँच साल वाला सामान्य निवास प्रमाण पत्र है वो आपने बनवाया और उसके बेस पर आपने यहाँ पर आरक्षण का लाभ लेने के लिए अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है यूपी से वो भी बनवा लिया, उस कंडीशन में क्या होगा कि आप यूपी में भी आरक्षण का लाभ ले रहे हैं और आप बिहार में भी जाकर के अगर आरक्षण का लाभ लेने जाएँगे तब आपकी जो ये नियुक्ति है वो इनवैलिड हो जाएगी। क्यों इनवैलिड होगी, ध्यान से सुनिएगा। चूंकि आपने यूपी में प्रवेश लिया, यहाँ पर केवल ये शर्त थी कि आपको यहाँ का निवासी होना अनिवार्य है और उसके लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी थी पाँच साल यहाँ पर निवास करना। पाँच साल निवास करने का प्रूफ आपने दिया, आपका यहाँ पर सामान्य निवास प्रमाण पत्र इशू हो गया, उस कंडीशन में आपने डीएलएड में प्रवेश ले लिया। चूंकि आपने गलती ये कर दी कि आप बिहार के मूल निवासी थे लेकिन यूपी में भी आपने कास्ट सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया और वो अप्रूव भी हो गया, उस कंडीशन में आपने यूपी से भी आरक्षण का लाभ ले लिया। अब जब बिहार में आप अपने मूल निवास प्रमाण पत्र के आधार पर आरक्षण का लाभ लेने जाते हैं तो वहां पर प्रॉब्लम यह हो जाती है कि राज्य सरकार ये कहती है कि चूंकि आप आरक्षण का लाभ ले चुके हैं कहां पर, यूपी में, इसलिए बिहार में आप नहीं ले सकते। आप कहेंगे कि मेरा तो मूल निवास यहां पर है, मूल निवास जब आपका यहां पर था तब आपने आरक्षण यूपी में क्यों लिया, वो वहां पर आप एलिजिबल ही नहीं थे, यानी यूपी वाला आपका फेक हो गया। तो यहां पर दो कंडीशन बनती है। पहला, अगर आप बिहार के मूल निवासी हैं तो आप हकदार हैं बिहार में आरक्षण का लाभ लेने के लिए, आप यूपी में आरक्षण का लाभ लेने के लिए हकदार नहीं है। तो अगर आपने यूपी में फर्जी तरीके से डीएलएड में प्रवेश लेने के लिए अगर आरक्षण प्रमाण पत्र बनवाया है, कास्ट सर्टिफिकेट बनवाया है, तो आप बिहार में आरक्षण का लाभ नहीं ले पाएंगे, ठीक है। और ऐसे लोगों का जो नियुक्ति था वो रद्द किया गया था, ठीक है। अगर आप यूपी से डीएलएड किए हुए हैं, यूपी का डोमिसाइल लगा करके, सामान्य निवास प्रमाण पत्र लगा करके और अनरिजर्व कैटेगरी से किए हुए हैं और बिहार में कोई भी शिक्षा विभाग या फिर कोई भी अधिकारी आपको रोकता है, आप कोर्ट जाइए, हंड्रेड प्रतिशत आपके फेवर में फैसला आएगा। क्योंकि वहां पर शर्त यह थी कि आपको पाँच साल का मिनिमम डोमिसाइल का सर्टिफिकेट देना था। कोई भी कैंडिडेट अगर पाँच साल से ज़्यादा यूपी में रह लिया है तो वो उसके लिए पात्र हो जाता है। लेकिन चूंकि आपने यहाँ पर अनरिजर्व में फाइट किया है, यानी आप यहाँ पर केवल वो शर्त को फुलफिल करने के लिए डोमिसाइल बनवाए थे जिसके अंतर्गत आपको डीएलएड में प्रवेश, प्रवेश लेना था, लेकिन आप अनरिजर्व कैटेगरी में हैं। अनरिजर्व कैटेगरी का मतलब कि आप यहाँ पर आरक्षण का लाभ नहीं ले रहे हैं और जब आप बिहार में मूल निवास के आधार पर आप अपना आरक्षण प्रमाण पत्र बनवाते हैं तो वो पूरी तरीके से वैलिड होगा और उसमें अगर आपका चयन होता है तो वो जो चयन हुआ है वो पूरी तरीके से वैलिड है। उम्मीद करता हूं आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।